Bihar board ने इंटर मैट्रिक की फाइनल परीक्षा में छात्रों को दी है बड़ी छूट। जो भी फाइनल परीक्षा देने वाले हैं 2023 की फरवरी माह में, तो उनके लिए परीक्षार्थी के लिए बड़ी छूट दी गई है। अब छात्रों को टेंशन जो है वो यहाँ पे समाप्त हो गई है। छात्र जो चाह रहे थे वही हो गया है, चाहे वो प्रैक्टिकल का एग्जाम हो या फाइनल की परीक्षा हो, सभी छात्रों को एक समान यहाँ पे छूट दी गई है और सभी की परीक्षा जो है बहुत ज़्यादा शानदार होने जा रही है। Bihar board ने उनकी बात मान ली है। तो पूरी वीडियो बिल्कुल ध्यान से देखेंगे। चैनल पे पहली बार है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक कर लेंगे ताकि Bihar board की हर अपडेट सबसे पहले आपको मिलती रहे। आपको बता दें कि Bihar board की इंटर और मैट्रिक की परीक्षा फरवरी से ही होने जा रही है। पिछले साल की तरह एक फरवरी से आपकी इंटर की परीक्षा और सत्रह फरवरी से मैट्रिक की परीक्षा जो है वो संभावित है। और ऐसे में छात्र लगातार परेशान थे, सबसे ज़्यादा पैटर्न को लेकर कि उनका पैटर्न क्या रहेगा। लगातार छात्रों में यही जो है विषय जो है बना हुआ है चर्चा में कि आखिर पैटर्न क्या होगा, क्या Bihar board pattern में 60 Objective पूछेगी, क्या 100 Objective पूछेगी, क्या 42 Objective पूछेगी या 70 Objective पूछेगी। लगातार ये चर्चा का विषय है और छात्र जो है परेशान थे। अब उसका जवाब जो है फाइनल हो गया है। छात्रों के लिए बड़ी खुशखबरी Bihar board ने यहाँ पे दे दी है। आपको बता दें कि इसका फैसला सेंटअप एग्जाम में ही हो गया था। सेंटअप एग्जाम में जो पैटर्न आया था तो छात्र वहां पे कंफ्यूज थे कि कहीं सेंटअप एग्जाम में ये 100 Objective दिया गया है और सेंटअप एग्जाम में 70 Objective दिया गया है, तो कहीं फाइनल एग्जाम में कुछ अलग तो देखने को नहीं मिलेगा। तो छात्र जो है यहाँ पे संशय में आ गए कि क्या मॉडल पेपर में कुछ बदलाव हो जाएगा, मॉडल पेपर Bihar board जारी करेगी तो क्या मॉडल पेपर में 70 Objective की जगह 42 Objective होंगे, क्या मॉडल पेपर में 100 Objective की जगह 60 Objective होंगे। तो लगातार छात्रों में यही संशय बना हुआ था और इस पे अब विराम यहाँ पे लगता हुआ दिख रहा है। आपको बता दें कि सेंटर परीक्षा इंटर का करीब करीब समाप्त हो चुका है, दो तीन जगह बाकी है तो वह आपका समाप्त होने के करीब है। तेईस तारीख को सेंटअप का रिजल्ट भी यहाँ पे जारी कर दिया जाएगा। और आपको बता दें कि जनवरी में आपकी फाइनल जो है वो आपका प्रैक्टिकल का परीक्षा होगा और फरवरी में फाइनल एग्जाम की परीक्षा होगी। उससे पहले मैट्रिक का सेंटअप एग्जाम भी 15 नवंबर से शुरू होने जा रहा है। तो ऐसे में मैट्रिक वाले छात्र भी परेशान हैं कि उनका पैटर्न क्या इंटर वालों की तरह रहेगा या मैट्रिक का पैटर्न अलग रहेगा। तो यहाँ पे सेंटअप एग्जाम में जो आपका इंटर का पैटर्न था वही मैट्रिक का ही पैटर्न रहेगा। मेन फोकस छात्र को परेशानी है फाइनल परीक्षा को लेकर कि फाइनल परीक्षा में उनका पैटर्न क्या रहेगा। तो इसके लिए यहाँ पे आपको बता दें कि फाइनल परीक्षा में जो पैटर्न होगा वो पिछले साल जैसा ही Bihar board यहाँ पे रखने जा रही है। सबसे पहले बात करें प्रैक्टिकल एग्जाम की, जो कि आपका जनवरी माह में आयोजित किया जाएगा।
जो कि 10 जनवरी के बाद या 10 जनवरी से 14 जनवरी के बीच में शुरुआत करा दी जाएगी प्रैक्टिकल एग्जाम की। तो आपको बता दें कि अगर प्रैक्टिकल एग्जाम देने जा रहे हैं तो उसमें जो पैटर्न पिछले साल का था वैसा ही पैटर्न रखा जाएगा। सबसे पहले आपको बता दें कि प्रैक्टिकल में भी डबल ऑप्शन आपको दिए जाएंगे, यानी पिछले साल डबल ऑप्शन प्रैक्टिकल के दिए गए थे तो आपको इस बार भी दिए जाएंगे और प्रैक्टिकल की कॉपी भी आपको बनानी होगी, जिसमें प्रैक्टिकल की कॉपी के जो मार्क्स मिलते हैं वो आपको मिलेंगे। उसके अलावा ओरल भी किया जाएगा, वाइवा भी किया जाएगा और प्रैक्टिकल का क्वेश्चन भी करवाया जाएगा, जो कि bihar board सभी स्कूल कॉलेज में एक ही क्वेश्चन देगी, जैसा कि आप सेंटअप एग्जाम में देखे थे। हालांकि ग्रुप सेट कोड जो है प्रैक्टिकल एग्जाम में सेट कोड नहीं होता है, सभी का सेम क्वेश्चन होता है। बात करें फाइनल एग्जाम का, तो फाइनल एग्जाम में भी bihar board ने निर्णय लिया है कि आपके 10 सेट कोड ही जारी करेगी, यानी सेट ए से लेकर आपका 10 सेट कोड जारी होगा, जो कि अलग अलग सेट कोड रहेंगे सीरियल नंबर के अनुसार, लेकिन सारे में क्वेश्चन जो है वो सेम रहेगा। छात्रों को किसी तरह का कोई परेशानी नहीं होगा, बस सीरियल नंबर चेंज रहेगा, जिसमें Objective और सब्जेक्टिव दोनों में डबल ऑप्शन देखने को मिलेंगे। यानी 100 नंबर का अगर आपका एग्जाम है तो वहां पे 100 Objective मिलेगा, जिसमें छात्रों को 50 Objective सॉल्व करने होंगे। वही बात करें शॉर्ट आंसर और लॉन्ग आंसर की, तो इसमें भी छात्रों को डबल ऑप्शन दिए जाएंगे। शॉर्ट आंसर पिछले साल की तरह भी 2 नंबर के होंगे और लॉन्ग आंसर पिछले साल की तरह ही 5 नंबर के होंगे, जिसमें डबल ऑप्शन देखने को मिलेंगे। वही बात करें आपका 70 नंबर का पेपर का, तो 70 नंबर में 70 Objective रहेगा, जिसमें 35 प्रश्नों के जवाब देने होंगे। 35 आपका Objective हो जाएगा और 35 जो है वो लॉन्ग आंसर और शॉर्ट आंसर को मिला के देना होगा, और शॉर्ट आंसर और लॉन्ग आंसर में भी छात्रों को डबल ऑप्शन दिया जाएगा। यानी इस बार भी छात्र पे bihar board पूरी तरह से मेहरबान है। और मार्किंग का पैटर्न भी बहुत बड़ी खुशखबरी ये है कि मार्किंग का पैटर्न भी पिछले साल जैसा ही रखा जाएगा, यानी स्टेप बाय स्टेप मार्किंग को जो सीबीएसई फॉलो करती आई है, bihar board ने पिछले साल से उसे फॉलो किया है और उसी पैटर्न के तहत आपकी मार्किंग दी जाएगी। अगर आपको किसी प्रश्न के पूरे सवाल के आंसर नहीं आ रहे हैं तो आप आधे आंसर भी लिख सकते हैं और आपको स्टेप वाइज मार्किंग दिया जाएगा। बस आपको ध्यान रखना होगा कि आप क्रॉस कम करें, कॉपी लिखने का जो पैटर्न है उस अनुसार कॉपी लिखें, ठीक है। क्वेश्चन जब आंसर कर रहे हैं तो आप स्टेप बाय स्टेप आंसर करें और इसका अधिक से अधिक अभी प्रैक्टिस कर ले, क्योंकि अभी 3 महीना एग्जाम में है, तो जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे एग्जाम में उतना अच्छा आप लिख पाएंगे। तो यहाँ पे ज़बरदस्त आपको बता दिया गया है इस तरह से करना है। सबसे बड़ी बात कि आपको बता दें प्रैक्टिकल की कॉपी अगर अभी तक आप नहीं बनाए हैं तो प्रैक्टिकल कॉपी जरूर से बना लें, क्योंकि प्रैक्टिकल कॉपी पे भी आपका मार्क्स मिलेगा। अगर आप प्रैक्टिकल कॉपी नहीं बनाते हैं तो इस बार आपको प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि इस बार bihar board ने क्लियर कर दिया है कि सभी छात्रों की प्रैक्टिकल की कॉपी Bihar board इस बार चेक कर सकती है। यानी पहले कॉलेज में ही कॉपी रह जाता था, लेकिन इस बार Bihar board ने कुछ निर्देश दिए हैं कि बोर्ड के अधिकारी कॉलेज विजिट करेंगे और कॉलेज जाकर आपका चेक किया जाएगा कि कितने छात्रों की प्रैक्टिकल की कॉपी जमा हुई है। इससे यह होगा कि जो कॉलेज वाले पैसे लेकर जो नंबर देते हैं उस पर रोक लगेगा कि बहुत सारी पिछले साल शिकायतें आई थी कि कॉलेज जो है प्रैक्टिकल के बदले पैसे ले लेते हैं और प्रैक्टिकल का एग्ज़ाम की कॉपी जो है वो छात्रों से नहीं लेते हैं। तो इस पर रोक लगाने के लिए Bihar board ने काफ़ी अच्छा निर्णय लिया है। अब आपको हर हाल में प्रैक्टिकल की कॉपी बनानी होगी और किसी तरह के कोई पैसा आपको प्रैक्टिकल में कॉलेज में नहीं देना होगा। बहुत सारे प्राइवेट कॉलेज भी प्रैक्टिकल के नाम पर वसूली करते आए हैं, इस पर भी रोक लग जाएगी। तो आपको पैटर्न यहाँ पे समझा दिए, पैटर्न दुगना होगा, ठीक है, Objective और सब्जेक्टिव दोनों दुगने होंगे और छात्र जो है स्टेप वाइज मार्किंग देंगे तो उनके फुल मार्क्स यहाँ पे दिए जाएंगे। और बहुत बड़ी अपडेट आपके लिए ये भी बता दूं कि जो भी फाइनल एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे ए टू जेड आपको इस चैनल पे करवाया जा रहा है, उससे बाहर आपका कुछ नहीं आएगा। अगर आप इस चैनल के सारे क्वेश्चन करके जाते हैं तो एग्जाम में आपका कुछ क्वेश्चन नहीं छूटेगा, चाहे वो Objective का हो या सब्जेक्टिव का। इसके लिए दोपहर के दो बजे आपको लाइव क्लास इस चैनल के थ्रू दिया जा रहा है। पहली क्लास दोपहर के दो बजे, उसके बाद शाम के सात बजे दूसरी क्लास और तीसरी क्लास जो है रात के आठ पैंतालीस में, यानी सभी पांच सब्जेक्ट की पूरी क्लास आपको इस चैनल पे देखने को मिल रही है, जिसमें मैथ जोड़ दे तो छः सब्जेक्ट। तो फटाफट सभी को शेयर कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर ले। Telegram Group का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, Telegram Group जरूर से ज्वाइन करें ताकि हर अपडेट आपको मिलती रहे और लाइव क्लास का लिंक Telegram Group में सेंड किया जाता है, तो Telegram Group ज्वाइन कर लें और लाइव क्लास में जरूर से जरूर जुड़े। और यहाँ पे तीन महीने में आप नाइन्टी परसेंट मार्क्स आसानी से ला सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे नई वीडियो में नई अपडेट के साथ, बने रहे चैनल के साथ। Thanks for watching this video. Video को अधिक से अधिक दोस्तों तक शेयर करें ताकि सभी तक ये जानकारी पहुंच सके।